दोस्तों, 21 जुलाई रविवार के दिन आषाढ़ पूर्णिमा की तिथि की रात बस चुपचाप कर लेना। एक मुट्ठी नमक वाला प्राचीन काल के समय का महा उपाय तुरंत ही जीवन के हर कष्टों से मिल जाएगी। आपको मुक्ति भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से खुशियों से भर जाएगा। आपका घर आपकी हर मनोकामना होगी पूरी एक ही दिन के उपाय से बन जाओगे आप करोड़पति। दोस्तों, सनातन धर्म में एक वर्ष में बारह पूर्णिमा तिथि पड़ती है, लेकिन इनमें सबसे ज्यादा विशेष और खास महत्व आषाढ़ पूर्णिमा तिथि का माना जाता है, क्योंकि दोस्तों इस दिन भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी धरती पर वास करने आते हैं और अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। शास्त्रों में वर्णित है कि आषाढ़ पूर्णिमा तिथि के दिन भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होते हैं। वेद पुराणों में तो यहां तक वर्णित है, आषाढ़ पूर्णिमा तिथि मनोकामना पूरी करने वाली पूर्णिमा तिथि होती है। यानी कि दोस्तों, इस दिन जो भी व्यक्ति भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की विधि विधान से पूजा पाठ करता है, उस व्यक्ति की जो भी मनोकामना होती है वह एक ही दिन की पूजा पाठ से पूरी हो जाती है। दूसरी तरफ शास्त्रों में वर्णित है कि अगर आप इस आषाढ़ पूर्णिमा तिथि के दिन विधि विधान से पूजा पाठ करते हैं तो आपको साल भर की बारह पूर्णिमा तिथि की पूजा का लाभ एक ही दिन की पूजा से मिल जाता है। इसीलिए दोस्तों, इस आषाढ़ पूर्णिमा तिथि को हमारे हिंदू धर्म में सबसे सर्वश्रेष्ठ पूर्णिमा तिथि माना जाता है। दोस्तों, 21 जुलाई वाली आषाढ़ पूर्णिमा तिथि के बारे में हिंदू पंचांग में बताया जा रहा है कि इस पूर्णिमा तिथि का समय पूरे 145 वर्षों बाद आया है और इस दिन 24 तरीके के शुभ योग बन रहे हैं, जिसमें महालक्ष्मी योग, धन योग, नक्षत्र योग, अमृत सिद्धि योग, बृहस्पति योग जैसे शुभ योग का निर्माण हो रहा है। और अगर इस पूर्णिमा तिथि के दिन आप ब्रह्म मुहूर्त में सोकर उठते हैं, पूरे दिन का व्रत रखते हैं, पूरे दिन भगवान विष्णु जी माता लक्ष्मी जी की विधि विधान से पूजा पाठ करते हैं, तो न केवल आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलेगा, बल्कि आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी। आपके लिए स्वर्ग के दरवाजे खुल जाएंगे, आपके घर की बरकत होगी, आपके घर की उन्नति होगी, आपके जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। लेकिन दोस्तों, अगर किसी कारणवश अगर आप इस आषाढ़ पूर्णिमा तिथि के दिन ब्रह्म मुहूर्त में सोकर नहीं उठ पाए हैं, किसी पवित्र नदी में जाकर स्नान नहीं कर सकते हैं, पूरे दिन विधि विधान से पूजा पाठ नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर इस दिन चुपचाप तंत्र शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार एक मुट्ठी नमक का उपाय विधि विधान से तंत्र शास्त्र के अनुसार कर लेते हैं, तो सिर्फ इतना ही उपाय करने भर से आपको साक्षात भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का वह आशीर्वाद मिलेगा, जिसके बाद न केवल आपके जीवन का हर कष्ट जड़ से नष्ट हो जाएगा, बल्कि इस उपाय को करने के बाद आपकी कोई भी मनोकामना हो, मान लीजिए आप लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे थे, आपकी नौकरी लग जाएगी, आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा, आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा। माता लक्ष्मी जी की कृपा से इस साल आप करोड़पति बन जाएंगे।
भगवान विष्णु जी की कृपा से आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा। आपके घर की बरकत होगी, आपके घर की उन्नति होगी। आपको अपने जीवन की समस्त प्रकार की परेशानी, कष्ट और दिक्कतों से मुक्ति मिल जाएगी। और इतना ही उपाय करने से मानकर चलिए, हमेशा भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद और वरदान आप पर और आपके परिवार पर बना रहेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि एक मुट्ठी नमक का उपाय करके आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद कैसे मिल सकता है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दे दोस्तों, जो नमक होता है वह शुक्र ग्रह का कारक होता है। अगर आप शुक्र ग्रह के बारे में नहीं जानते हैं तो शुक्र ग्रह एक व्यक्ति के जीवन के धन और संपदा से जुड़ा होता है। जिस व्यक्ति का शुक्र ग्रह उसका साथ देता है वह व्यक्ति अपने आप करोड़पति बन जाता है। शुक्र ग्रह का नियंत्रण माता लक्ष्मी जी के हाथों में होता है। दूसरी तरफ शास्त्रों में वर्णित है कि अगर नमक का उपाय भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की पूजा में किया जाए तो वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है। क्योंकि दोस्तों, नमक में नकारात्मक शक्तियों को खत्म करने की अलौकिक शक्तियां होती हैं। इसीलिए आपने देखा भी होगा, जब भी आपके घर पर कोई तांत्रिक आता है, एस्ट्रोलॉजर आता है, तो वह हमेशा अपने साथ एक मुट्ठी नमक जरूर रखता है। क्योंकि दोस्तों, नमक का उपाय सही दिन पर सही मुहूर्त पर विधि विधान से किया जाए तो उस उपाय का पलट करके एक व्यक्ति को लाभ अवश्य ही मिलता है। और अगर आपने सिर्फ इस आषाढ़ पूर्णिमा तिथि के दिन नमक का उपाय विधि विधान से तंत्र शास्त्र और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कर लिया, जिसकी सारी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं, तो सिर्फ इतना ही उपाय करने भर से तुरंत ही आपको माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद वरदान मिल जाएगा और आपके जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। एक ही दिन के उपाय से आपकी जो भी मनोकामना होगी वह अवश्य ही पूरी हो जाएगी। इसीलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद हमेशा आप पर बना रहे, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरी विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय भगवान विष्णु जी की, जय माता लक्ष्मी जी की। सबसे पहला उपाय है भाग्य का साथ पाने का महा उपाय। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हमेशा आपका भाग्य आपका साथ दे, आपके राहु केतु की दशा हमेशा अच्छी बनी रहे, आप अपने जीवन में जो भी निर्णय लें उस निर्णय से आपको फायदा पहुंचे, आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं, तो दोस्तों एक बात को समझ लीजिए, एक व्यक्ति के जीवन के भाग्य का राहु केतु का नियंत्रण भगवान विष्णु जी के हाथों में होता है। और अगर आप वह उपाय कर लेते हैं जो आपको हम बताने जा रहे हैं तो तुरंत ही आपको भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद मिल जाएगा। तो बस आपको 21 जुलाई आषाढ़ पूर्णिमा की रात्रि को अच्छी तरीके से नहा लेना है और अपने पूजा घर पर जाना है, जहां भी भगवान विष्णु जी की कला चित्र रखी हो। आपको एक पीला कपड़ा बिछाना है और उस पर एक मुट्ठी नमक रखकर उसकी पोटली बना लेनी है।
फिर आपको पूजा घर पर एक घी का दीपक जलाना है, पोटली को अपने हाथ में पकड़ना है और भगवान विष्णु जी के बीज मंत्र का जाप ग्यारह बार आपको करना है। भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी को ग्यारह नंबर बहुत प्रिय है। बीज मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। हम फिर से रिपीट करते रहे दोस्तों, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। अब आपको इस पोटली को ले जाना है, अपने उस कमरे में रख लेना है जिस कमरे में आप अपना सबसे ज्यादा समय बिताते हैं। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस आषाढ़ पूर्णिमा तिथि की रात्रि को कर लिया तो यह पोटली भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद आपके लिए बन जाएगी, जिसके बाद हमेशा आपका भाग्य आपका साथ देगा, आपके राहु केतु की दशा अच्छी रहेगी, आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा, आपके जीवन में करियर कारोबार में आपको उन्नति देखने को मिलेगी। आप अपने जीवन में जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय से आपको फायदा पहुंचेगा और भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद सदैव आप पर बना रहेगा। इस उपाय के बारे में हमने आपको ज्योतिष शास्त्र के अनुसार बताया है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि इस साल आप करोड़पति बन जाए, माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन की वर्षा हो, आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाए, आपके जीवन में इतना धन आए, फिर आपको धन की कमी ना हो, तो सिर्फ आपको यह करना है कि 21 जुलाई आषाढ़ पूर्णिमा की रात्रि को आपको एक नमक का डिब्बा लेना है और दो इलायची लेनी है, क्योंकि दोस्तों जो इलायची होती है वह शुक्र ग्रह का कारक होती है। शुक्र ग्रह धन और संपदा का ग्रह होता है। शुक्र ग्रह का नियंत्रण माता लक्ष्मी जी के हाथों में होता है। इलायची जब भी माता लक्ष्मी जी की पूजा में इस्तेमाल की जाए वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है। आपको अपने घर के पूजा घर पर जाना है जहां भी माता लक्ष्मी जी की कला चित्र रखी हो। नमक के डिब्बे को और दो इलायची को अपने हाथ में आपको पकड़ना है और माता लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का जाप ग्यारह बार आपको करना है। बीज मंत्र है ओम महालक्ष्मी नमः। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, ओम महालक्ष्मी नमः। अब इस दो इलायची को आपको नमक के डिब्बे में डाल देना है और इस नमक के डिब्बे को तुरंत ले जाना है आपको और अपनी अलमारी में, तिजोरी में, जहां पर आप अपना पैसा, रुपया, सोना चांदी रखते हैं वहां पर रख देना है। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस आषाढ़ पूर्णिमा की रात्रि को तंत्र शास्त्र के अनुसार कर लिया तो यह नमक का डिब्बा माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आपके लिए बन जाएगा, जिसके बाद आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। आपके जीवन में चारों दिशाओं से धन खींचा हुआ चलाएगा। माता लक्ष्मी जी की कृपा से इस साल आप करोड़पति बन जाएंगे। आपको अपने जीवन के समस्त प्रकार के आर्थिक कष्ट, आर्थिक परेशानियों से मुक्ति मिल जाएगी। और मानकर चलिए दोस्तों, आने वाला समय आपका बहुत ही कल्याणकारी होगा, बहुत ही सौभाग्यशाली होगा। इस उपाय के बारे में हमने आपको तंत्र शास्त्र के अनुसार बताया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दीजिए।
दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद हमेशा आप पर और आपके परिवार पर बना रहे हैं, आपके घर की बरकत हो, आपके घर की उन्नति हो, आपके घर पर कभी भी कोई भी परेशानी ना आए, आपके घर के लोग एक दूसरे के साथ मिलकर रहे हैं, तो बस एक काम कीजिएगा कि इस आषाढ़ पूर्णिमा के दिन आपको अपने घर पर ग्यारह रोटियां बनवा लेनी है। हर रोटी पर थोड़ा सा सफेद नमक रख देना है और किसी भी गाय को अपने हाथों से इस ग्यारह रोटी को आपको खिला देना है। एक गाय में तैंतीस कोटि देवी देवताओं का वास होता है। गाय के गोबर में माता लक्ष्मी जी का वास होता है। खुद भगवान श्री कृष्ण जो भगवान विष्णु जी का अवतार थे, वह सबसे बड़े गौसेवक थे और वेद पुराणों में लिखा हुआ है कि आषाढ़ पूर्णिमा तिथि के दिन कोई भी व्यक्ति अगर किसी भी गाय को ग्यारह रोटी अपने हाथों से खिला देता है, उस व्यक्ति को साक्षात भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिल जाता है। उस व्यक्ति के जीवन में उसको सुख, समृद्धि, धन, दौलत, ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए।